अशोग विहार के जूले लाल मंदिर में चल रहे चालिया महुत्रब की शुरुआत प्रति दिन जूले लाल जी की आरती से होती है आई यू लुकिंग फोर द्रीम होग इन नौईडा थें प्लियो काउंटि इस दा राइक चॉएस नौईडा फर्स जेन्विन लग्जरी प्रोजेक्ट लियो काउंटी लग्जरी अपार्टमेंट्मेंट्में इन सेक्टर 121 नौईडा CNBC Real Estate Award winner for quality and excellence आरती के बाद सभी आए हुए श्रद्धालूओं और मुख्य अतितियों का पारंपरिक रूप से स्वागत किया जाता है कुछ ऐसा ही नदारा रहा शनीवार को जब सिंधी समाच के भीशम पितामा कहे जाने वाले शिरी लख्मी चंद मकरानी जी और उनके पूरे परिवार ने बंडारा साहिक की सेवा दी स्वागत की इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अशोग बहर सिंधी समाच के अध्यक भरत वातवानी ने एक नए अंदाज में म्यूजिक की धुन पर सभी का स्वागत किया शाभाए अध्यकर्ण के देषा अध्यके ध्यकी समाच प्राइब अध्यकर्टि की तो और फिर शुरू ही मशूर भजन गाई का लता परदेशी की गीतों की धूम जिसने सभी को मदमस्त कर दिया तेरे हो गई राम और क्या कहने लगे प्रभू जब आप आओगे तब इस दिल को आराम मिलेगा कैसे की आराम मिले आराम की आराम मिले आराम भर्त तेरा तेरे बिन इसका तेरे वो गई रें चलना पजनी सपर, चलना पजनी सपर, चलना पजनी वाला है इसी बीच दिल्ली के अलग अलग इलाकों से श्रधालू शिरी जूलेलाल मंदर जोते लेकर भी पहुंचे अंत में सभी आए हुए श्रधानू ने परम पुझे स्वामी गौरी शंकर जी से आशिरवाद लिया और चालिया महुटसब के एक और दिन का समापन बड़ी धूमदाम से हुआ अनू मलोतरा के साथ अमित मलोतरा फनाई नियूस ब्यूरो